नवरात्रि के पहले दिन के लिए आज तैयार करेंगे हम ये व्रत वाली बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार पकौड़ी। मैंने यहाँ पर ये उबले हुए आलू लिए हैं, ये 500 ग्राम है। मैं दो से तीन लोगों के लिए पकौड़ी बना रही हूँ। चाकू की मदद से आलूओं को हमें ऐसे गोल गोल काट लेना है। तो हमें इसी तरीके से सारे आलूओं को काट के रख लेना है। सारे आलू काटने के बाद यहाँ पर एक बाउल में, यानी ये बर्तन में डालेंगे हम डेढ़ कप व्रत वाला आटा। तो ये मैं सिंघाड़े का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी व्रत वाला आटा ले सकते हैं। डालेंगे आधा चम्मच व्रत वाला नमक और पानी डालकर इसका हम घोल तैयार करेंगे। जो हम घोल बनाएँगे थोड़ा सा गाढ़ा बनाएँगे, एकदम पतला नहीं बनाएँगे। यहाँ पर हमारा घोल बन गया है तो कटा हुआ आलू लेंगे और तैयार किए हुए घोल में आलूओं को हमें डिप करना है और डिप करने के बाद तेल में हमें ऐसे छोड़ देना है। और हमें उलटते पलटते हुए इन पकौड़ियों को सुनहरा कलर होने तक अच्छे से तलना है। आप चाहे तो तेल की जगह देसी घी भी ले सकते हैं और पकौड़ियों को हम उलटते पलटते हुए सुनहरा कलर होने तक तल लेंगे। पकौड़ियाँ हमारी तल के तैयार हो गई हैं, इनको निकाल कर एक प्लेट में रख लूँगी। साथ ही साथ हम यहाँ पर थोड़ी सी हरी मिर्च भी बीच से काट कर तेल में तल लेते हैं। तो चलिए अब हम अपनी प्लेट लगाते हैं। तो प्लेट में रखी है मैंने यहाँ पर ये पकौड़ियाँ। साथ ही साथ रखेंगे हम ये तली हुई हरी मिर्च और रखेंगे यहाँ पर दही। आइडिया कैसा लगा कमेंट करके बताएँ और आप भी नवरात्रि पे इस तरीके से पकौड़ियाँ बनाकर भगवान को भोग ज़रूर लगाएँ। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।